हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आई होप बढ़िया होंगे। मैं सुधाकर श्रीवास्तव आपके अपने YouTube channel chemistry by Sudhakar sir में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है, स्क्रीन पे दिख रहा है कि आज से हम लोग class12 की केमिस्ट्री को स्टार्ट करने जा रहे हैं और टारगेट ये लिया गया है कि जो 10 चैप्टर आपके केमिस्ट्री में आने वाले हैं एग्जाम में, उसको 30 दिसंबर से पहले उसको कंप्लीट कर दिया जाए। तो अगर केमिस्ट्री को स्टार्ट करना है तो आपको पता है कि सबसे पहले क्या होती है, बेसिक नीड होती है, और बेसिक नीड मतलब केमिस्ट्री में फॉर्मूला। तो आज हम लोग क्या करने जा रहे हैं, केमिस्ट्री के जितने भी फॉर्मूले हैं उनको वन शॉट वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और एक चीज़ आपको पहले ये समझना होगा कि आपके पास बहुत टाइम अब नहीं बचा हुआ है, तो जो भी आपके class12 के कंटेंट आपको मिल रहे हैं उसको आप देखते जाइए। कौन सा प-, कौन सा क्वेश्चन कब आ जाएगा आपको खुद भी नहीं पता होगा, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप कंप्लीट वे में वीडियो देखिएगा, ठीक है। बेसिक्स एकदम स्टार्ट करते हैं class12 की केमिस्ट्री को। अगर ये समझो किसी बच्चे को कुछ भी ना तैयार हो, अगर वो कंप्लीट वे में सिर्फ वीडियो देखता जाएगा तो उसको कहीं कोई दिक्कत आने वाली है ही नहीं, ठीक है। तो देखो आराम से समझते हैं। देखो पहले समझते हैं जो सोल्यूशन होता है ना, सोल्यूशन, जो सोल्यूशन होता है उसकी फॉर्मेशन कैसे होती है आपको पता होगा। Solute plus solvent give solution होता है, ठीक है, ये तो पता ही है आपको। अब सल्यूट क्या होता है, जो मिनिमम क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो मिनिमम क्वांटिटी में प्रेजेंट होगा वही तुम्हारा क्या होगा, सल्यूट होगा। और जो मैक्सिमम क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है, ठीक है, मैक्सिमम क्वांटिटी, वो तुम्हारा क्या होता है, सॉल्वेंट होता है, ठीक। और दोनों को मिलाने के बाद सॉल्यूशन की फॉर्मेशन होती है। अब देखो जैसे एग्जांपल हमने ले लिया 5 ग्राम NaCl dissolve in water, ठीक है, इन वाटर। अब देखो जो 5 ग्राम है ये तुम्हारा क्या है, सल्यूट है, और जो तुम्हारा वाटर है ये तुम्हारा क्या है, सॉल्वेंट है। इन दोनों को मिलाने के बाद ही क्या हो रहा है, तुम्हारे सोल्यूशन की फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। चलें आगे। अब देखो, अब एक चीज और समझते हैं, जब भी हम क्या करेंगे, कंसंट्रेशन टर्म्स लेंगे, जब भी हम कंसंट्रेशन टर्म्स लेंगे, ठीक, उसमें ऊपर की साइड हम क्या रखेंगे, सल्यूट रखेंगे, ठीक है, नीचे कभी सोल्यूशन होगा ठीक, कभी सोल्यूशन होगा तो कभी सॉल्वेंट हो सकता है। और परसेंट की बात है तो उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। आपको फॉर्मूला रटने की जरूरत ही नहीं है, किसी फॉर्मूले को रटने की जरूरत ही नहीं है, ठीक। क्या रखेंगे, ऊपर सल्यूट रखेंगे, नीचे कभी कभी सोल्यूशन रखेंगे, कभी कभी सॉल्वेंट रखेंगे, वो जैसा फॉर्मूला आएगा उसको वैसे रखा जाएगा, इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा, ठीक है। चलो अब देखो तुम्हारा जो कंसंट्रेशन टर्म्स होता है, ठीक है, वो तीन टाइप्स का होता है। कितने टाइप्स का होता है? तीन टाइप्स का होता है। हम फर्स्ट टाइप डिस्कस करने जा रहे हैं। देखो मास परसेंटेज फाइंड करने चल रहे हैं, ठीक। और यहाँ पे लिखा है क्या, W by W. W by W का मतलब ही यही है कि जो तुम्हारा सल्यूट होगा वो भी तुम्हारे ग्राम में होगा और जो तुम्हारा सॉल्वेंट होगा वो भी तुम्हारा क्या होगा, ग्राम में होगा, ठीक है। सल्यूट और सॉल्वेंट दोनों ही क्या होंगे यहाँ पे, ग्राम में होंगे, ठीक है। अब देखो क्या लिखा गया है, mass of solute, mass of solute भैया, और क्या लिखा है, टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन। जो टोटल सॉल्यूशन होगा उसका मास इनटू हंड्रेड, ठीक। ये किस केस में रहेगा, देखो दोनों में ही क्या है, मास है कि नहीं है, तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। एक चीज ध्यान से समझ लो, आपको पता है कि मास और वेट में केमिस्ट्री में कोई डिफरेंस नहीं होता, वो जो डिफरेंस होता है वो किसमें होता है, आपका फिजिक्स में होता है, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट फार्मूला देखते हैं। देखो तुम्हारा नेक्स्ट फार्मूला आ गया W by V. W by V का मतलब हो गया तुम्हारा जो सल्यूट होगा वो तुम्हारा किसमें होगा, ग्राम में होगा, और जो तुम्हारा सॉल-, सॉल्वेंट होगा वो तुम्हारा वी है ना, तो ये तुम्हारा किसमें होगा, लिक्विड में होगा, या बोला जाए इसको बोला जाए तो लीटर में होगा, ठीक है। चलो आओ देखते हैं। देखो कह रहा है mass by volume percent find करना है, मास बाई वॉल्यूम फाइंड करना है, तो मास ऑफ सल्यूट, ठीक है, total volume of the solution आपको यहाँ पे लिखना है, इंटू हंड्रेड से क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। चलो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला है, देखो ना बताए थे तीसरा टाइप ये है, volume percent of the solution, ठीक है, W by V. W by V का मतलब क्या होगा, जो तुम्हारा सल्यूट होगा वो तो इसमें ग्राम दिया हुआ ग्राम में, और जो तुम्हारा सॉल्वेंट होगा वो तुम्हारा किसमें होगा, लिक्विड में, ठीक है, क्लियर है। अब देखो लिखा है वॉल्यूम ऑफ द कंपोनेंट, ठीक है, कंपोनेंट की जगह आप लिख सकते हो solute upon total volume of the solution into hundred से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। चलो।
देखो अब तुम्हारा जो फॉर्मूला है नेक्स्ट है पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है, पार्ट्स पर मिलियन इसका फॉर्मूला, इसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है पीपीएम, ये कहाँ ऑपरेट होता है? जैसे बहुत कोई सोल्यूशन बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म, बहुत मतलब मोर देन, जैसे एटमॉस्फेयर में पोल्यूशन, एटमॉस्फेयर में जो पोल्यूशन होता है वो क्या है, बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म में है, ठीक है। अगर वो हाईली कंसंट्रेटेड होता तो हम लोग जिंदा ही नहीं रह पाते। पोल्यूशन तो है एटमॉस्फेयर में लेकिन वेरी वेरी डाइल्यूटेड फॉर्म में है, ठीक है, क्लियर। तो अगर कोई ऐसा सोल्यूशन मिल रहा है पीपीएम, ठीक है, जो वेरी वेरी डाइल्यूटेड फॉर्म में है, वेरी वेरी ध्यान रखना, ठीक है, बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड फॉर्म में है, तो वहां पे ये फॉर्मूला ऑपरेट करेंगे। कह रहा है number of parts of the solute, ठीक है, upon total number of parts all component, जितने कंपोनेंट्स मिले हुए हैं, इनटू टेन की पावर सिक्स। देखो जब परसेंटेज निकाल रहे थे तो हम किससे मल्टीप्लाई कर रहे थे, हंड्रेड से, लेकिन यहाँ पीपीएम है मतलब पार्ट्स पर मिलियन है, तो यहाँ से मल्टीप्लाई किससे करेंगे, टेन की पावर सिक्स से। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन की पावर सिक्स से, ठीक है। चलो हमारा नेक्स्ट टॉपिक इंपॉर्टेंट बनेगा, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है इस पे क्वेश्चन लगाने के लिए, ठीक है। अभी देखो पहले फार्मूला गिवन है, फार्मूला आप एकदम बढ़िया से याद कर लो, ठीक है, क्लियर। फिर उसके बाद बहुत सारे इस पे न्यूमेरिकल लगाएंगे यार, न्यूमेरिकल के बहुत सारे वीडियोस आएंगे, चैप्टर के वीडियोस आएंगे, तो वहां से तुम्हारे बहुत सारे चैप्टर तैयार हो जाएंगे, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्लियर है। देखो मोल फ्रैक्शन, ठीक है, मोल फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट किससे करते हैं, जीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब देखो number of moles of the solute, ठीक है, इसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा एक चीज समझ लेते हैं। एन क्या होगा, मोल्स, एन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मोल्स से, ठीक है, या मोल्स को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एन से, ठीक है। एन को फाइंड किससे करते हैं, डब्ल्यू बाई एम से। डब्ल्यू क्या है यार, गिवन मास है, ठीक, और एम क्या है, मोलर मास है, ठीक है, ये क्या है, मोलर मास है, ठीक। अब देखो यहाँ क्या है, नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करना है, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स किसका लिए आपको फाइंड करना है, सॉल्यूट के लिए फाइंड करना है, ठीक है। फिर क्या इसको फाइंड करना है, total number of mass of the component, mass of the component यहाँ पे लिख सकते हो क्या, सॉल्यूशन, ठीक, यहाँ क्या लिख सकते हो, सॉल्यूशन, कंपोनेंट लिख के सॉल्यूशन लिख लो तो बेटर रह जाएगा। अब देखो जीटा ए, ठीक है, और यहाँ पर जो लिखा है फॉर्मूला, ये एन ए क्या लिखा हुआ है मालूम है, सॉल्यूट के लिए लिखा है, और एन बी किसके लिए लिखा हुआ है, सॉल्वेंट के लिए।
ठीक है, इसको भी लिखते जाइएगा। तो यहाँ पे क्या जीटा इक्वल्स टू क्या है, एन ए, एन ए क्या है तुम्हारा सल्यूट का मोल्स, एन ए क्या है तुम्हारा सल्यूट का मोल्स, और एन बी क्या है सॉल्वेंट का मोल्स, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, जब zeta A plus zeta B करते हैं तो दोनों के सल्यूट और सॉल्वेंट के जब मोल्स को ऐड करते हैं तो वहाँ पे क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए, ठीक है। चलें आगे, चलो क्लास इलेवन से ये टॉपिक पढ़ते आ रहे हैं यार हम लोग ना, मोलरिटी, ठीक है, आर आई टी वाई याद रखना, आर आई टी वाई, बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं, आर आई टी वाई है तो इसको रिप्रेजेंट किससे करेंगे, कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। मोल्स ऑफ सल्यूट यहाँ निकालेंगे, मोल्स ऑफ सल्यूट कैसे, वही सेम थिंग, ठीक है, डब्ल्यू बाई एम से, ठीक, और वॉल्यूम ऑफ द सोल्यूशन, ठीक है, और जो सोल्यूशन होगा वो किसमें होगा तुम्हारा, लीटर में होगा, ठीक है। अब देखो हम अगर इसको नंबर ऑफ मोल्स के लिए फॉर्मूला बनाएँ, ठीक है, कैपिटल एम इक्वल्स टू, ठीक, तो मोल्स क्या होता है, डब्ल्यू बाई एम होता है, ठीक है, क्लियर है। और volume of the solution in litre V by thousand, सही है, हाँ सर सही है। अब देखो इसको क्या कर सकते हैं, W by M into thousand on V. कभी कभी आपको ये फॉर्मूला भी क्या होगा, कभी क्या हमेशा इस फॉर्मूले को क्या करोगे आप, ऑपरेट करोगे, ठीक है, ध्यान रखना, याद कर लेना, ठीक। अब देखो नेक्स्ट फॉर्मूला इसी की जुड़वा बहन होती है यार, मोलरिटी होती है, ठीक है, मोलरिटी, ठीक है, L I L T Y, L I T Y, ठीक है, L I L T Y. देखो मोल्स ऑफ द सल्यूट, ठीक है, मोल्स ऑफ द सल्यूट यहाँ निकालेंगे, mass of the solution, solution नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, सॉल्वेंट होगा, ठीक है, क्या होगा, mass of the solvent in KG. जो सॉल्वेंट आप लोगे उसको किसमें लिखना है, केजी में लिखना है, ठीक है। और ऊपर वाला क्या लिखना है भाई, आपका जो सल्यूट है उसका आप मोल्स फाइंड कर लोगे और क्या करोगे, mass of the solvent in KG रख के वैल्यू फाइंड कर लोगे, ठीक है। अभी इस पे बहुत सारे क्वेश्चन लग रहे हैं, बिल्कुल परेशान होने की नीड नहीं है यार, ठीक है, आराम से आप लिखते जाइए बस। देखो अब चल रहे हैं रॉल्ट्स लॉ, रॉल्ट्स लॉ यार यहाँ से क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है, बहुत सारे। तो पहले ये समझते हो, देखो पहले इस टर्म को समझते हैं। देखो पीए, यहाँ जो पीए होगा वो क्या होगा, partial vapour pressure of A, ठीक।
इसी तरह पीबी जो होगा वो क्या है, पार्शियल वेपर प्रेशर ऑफ, ठीक है, ऑफ बी। अब पी ए नॉट जो है तुम्हारा क्या होगा, vapour pressure of pure component A, ठीक है, प्योर कंपोनेंट है। और जो पार्शियल पी नॉट बी है तो vapour pressure of pure B क्या है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पी ए के लिए जो फार्मूला बन रहा है, ठीक है, वो क्या हो रहा है, P A not A zeta है। और जीटा कैसे निकालोगे आपको पता है, नंबर ऑफ मोल से, ठीक है। वैसे क्या होगा, पीबी की वैल्यू क्या होगी, पी ए नॉट बी और एक्स बी, ठीक। टोटल वेपर प्रेशर कितना होगा, टोटल प्रेशर कितना होगा, P equals to P N और प्लस पी बी, और दोनों इक्वेशन को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। देखो ये आ गया फाइनल, ठीक है। एक चीज देखना, ये जो फॉर्मूला आया है ये किसके लिए है, वोलेटाइल सॉल्यूट के लिए आया है, ध्यान रखना, ठीक, वोलेटाइल सॉल्यूट के लिए आया है, ठीक, ध्यान रखना। अब चलो नॉन वोलेटाइल के लिए, बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं, ध्यान रखना, ठीक। देखो अब क्या करने चला, रॉल्स लॉ ऑपरेट करने जा रहे हैं, किसके लिए, नॉन वोलेटाइल के लिए, नॉन वोलेटाइल, ठीक है। अब देखो इसका जो फॉर्मूला है डायरेक्ट है, देखो P A naught A minus P upon P A naught equals to molarity. Molarity का फॉर्मूला क्या है, देखो W A upon M B into M A upon W A, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हमारी नेक्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, इंपॉर्टेंट बनेगी, ध्यान रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बनेगी, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी सेकंड नंबर है, ठीक है। इसको लिखते क्या है, delta T F equals to K B into molarity, ठीक है, मोलरिटी। अब जो मोलरिटी का फॉर्मूला होगा अगर उसको के बी में मल्टीप्लाई कर देंगे, और के बी है क्या तुम्हारा, देखो एबुलिस्कोपिक कांस्टेंट है, ठीक है। ये क्या है के बी, कभी कभी तुम्हारा एमसीक्यू में पूछ लिया जाएगा, तो ये तुम्हारा क्या है, एबुलिस्कोपिक कांस्टेंट है। अब देखो delta T B equals to क्या है, के बी। अब मोलरिटी का फॉर्मूला, ठीक है, W B into hundred thousand upon M B into W A, ठीक। अभी बहुत सारे फॉर्मूले यहाँ पे ऑपरेट, बहुत सारे न्यूमेरिकल यहाँ पे ऑपरेट होने वाले हैं, ठीक है। चलो अब तुम्हारा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी थ्री है, ठीक है। तो तुम्हारा क्या है colligative property, depression of freezing point, ठीक है। तो delta T F equals to क्या है, के एफ एम, क्या है T F, delta T F equals to K F to M, ठीक है। एम क्या है तुम्हारी मोलरिटी है, और देखो के एफ क्या है तुम्हारा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है तुम्हारा, क्या है ये क्रायोस्कोपिक, ठीक। क्या करेंगे, जब के एफ को मोलरिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तुम्हारा क्या आ जाएगा, डेल्टा टी एफ आ जाएगा, ठीक है। चलो।
हमारी नेक्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है, जिसकी रिप्रेजेंट किससे करते हैं? पाई से, ठीक। अब देखो पाई इक्वल्स टू क्या होता है? सी आर टी, ठीक। चलो अब देखो सी क्या है तुम्हारा, पहले इस चीज को जान ले, टर्म्स क्या होते हैं। डब्ल्यू ए, डब्ल्यू ए तुम्हारा क्या होगा? मास ऑफ सॉल्वेंट होगा। डब्ल्यू बी क्या होगा? मास ऑफ सॉल्यूट होगा। एम ए क्या होगा? मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट होगा। एम बी क्या होगा? मोलर मास ऑफ सॉल्यूट होगा। टी तुम्हारा क्या होगा? मोलरिटी होगी। और टी क्या होगा? तुम्हारा टेम्परेचर होगा, ठीक है, क्लियर है। ये टर्म तुमको बहुत जानना जरूरी होगा, बिल्कुल याद रखना, क्योंकि ये टर्म्स तुमको नहीं याद होंगे तो तुम वो वैल्यू क्या करोगे, कहीं इधर की वैल्यू उधर रख दोगे। तो देखो पाई को क्या कर देंगे, पाई स्क्वायर टू क्या होता है? सी, और सी तुम्हारा क्या है भाई? देखो मोलरिटी है कि नहीं है, है सर। तो देखो मोलरिटी का फॉर्मूला रख दिया N B upon V into R T, और मोलरिटी का फॉर्मूला रखा, डब्ल्यू बाई एम रख दिया। रखने के बाद देखो यहाँ फॉर्मूला आ गया जो पाई स्क्वायर टू क्या है, W B into R T upon M B into V, ठीक है। ये फॉर्मूला तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है, जरूर याद कर लीजिएगा। चलो नेक्स्ट देखो तुम्हारा वन हाफ फैक्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बस आपको क्या करना है, जो इसकी वन हाफ फैक्टर को रिप्रेजेंट किससे करते हैं, आई से रिप्रेजेंट करते हैं। आई से अगर कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो क्या आ जाएगा, तुम्हारा वन हाफ फैक्टर आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो देखो आई को निकालने कुछ फॉर्मूले हैं, उस फॉर्मूले को आप लिख लीजिएगा। देखो आई इक्वल्स टू क्या है, नॉर्मल मोलर मास, ठीक है, क्या है ये, I equals to normal molar mass, और तुम्हारा अपॉन क्या होगा, एबनॉर्मल मोलर मास, ठीक है, क्लियर। आई इक्वल्स टू फिर क्या लिख सकते हो, ऑब्जर्व कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, और तुम्हारा क्या होगा, कैलकुलेटेड कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, ठीक। इसका एक सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है, देखो ये वाला, अभी एक एक फॉर्मूला ऑपरेट करके बताएँगे, ठीक है। लिखो total number of moles of the particles after dissociation या फिर एसोसिएशन, और एक क्या है number of moles of the particles before. देखो एक आफ्टर के लिए है और एक तुम्हारा क्या है, बिफोर है, एसोसिएशन एंड डिसोसिएशन, ठीक है। मैंने जो आपको बताया कि वन हाफ फैक्टर फाइंड करने के लिए क्या करना है, अगर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में आई से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तुम्हारा वन हाफ फैक्टर आ जाएगा, ठीक है, ये तो क्लियर ही कर दिया। अब देख लो उसके मॉडिफाई कुछ फॉर्मूले हैं, उसको लिख लेते हैं। वो क्या है, देखो P A not A minus P A upon P A not A equals to देखो आई, और ये तुम्हारा क्या है, मोलरिटी ही तो है, ठीक है। ये कहाँ थी, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में थी भाई, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में, ठीक है, फर्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टी थी। देखो delta T B equals to I into K B M, और के बी एम क्या था भाई तुम्हारी, ये भी तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी टू, टू थी।
सही है कि नहीं? हाँ सर सही है। Delta T F equals to क्या है? आई के एफ़ एम। और थर्ड लास्ट वाली कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पाई इक्वल्स टू क्या है? I N B, ठीक है, आर टी बाई वी. तो अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का फॉर्मूला नंबर फर्स्ट, ठीक है। सबसे पहला फॉर्मूला यहाँ आता है ओम्स लॉ, ठीक है। ओम्स लॉ क्या होता है? V equals to I R, ठीक है। क्या होता है भाई? ओम्स लॉ, ठीक, ओम्स लॉ, ठीक। V equals to क्या होता है? I R, ठीक, क्लियर है। जहां पे V क्या है तुम्हारा वोल्टेज, ठीक है, वोल्टेज। I तुम्हारा क्या है? I तुम्हारा बेटा करंट है। और R तुम्हारा क्या है? यहाँ पे रेजिस्टेंस, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट फॉर्मूला देखते हैं। जो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला आता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। स्पेसिफिक रेजिस्टेंस मतलब होता है rho equal to R A by L. क्या होता है बेटा? स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, ठीक ठीक। क्या होता है specific resistance? Rho equal to क्या होता है? आर ए बाई एल, ठीक। रो तुम्हारा क्या है? स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करता है, आर तुम्हारा रेजिस्टेंस है, ए तुम्हारा क्या है? एरिया, एल क्या है तुम्हारा? लेंथ, ठीक है। चलो नेक्स्ट फॉर्मूला देखते हैं। हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला आता है कंडक्टेंस, ठीक है। देखो क्या आता है? कंडक्टेंस, ठीक है। कंडक्टेंस का फॉर्मूला होता है G square to one by R, ठीक है। क्या होता है? G square to one by R, ठीक। जी तुम्हारा क्या है? ये तुम्हारा क्या है? कंडक्टेंस रिप्रेजेंट करता है। आर तुम्हारा क्या है? रेजिस्टेंस है, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारा आता है मोलर कंडक्टिविटी। मोलर कंडक्टिविटी क्या होता है? इसको बोलते हैं मोलर कंडक्टिविटी, ठीक है। इसको रिप्रेजेंट करते हैं कैप एम से, इक्वल्स टू क्या होता है? कापा इंटू वी, ठीक। कापा इंटू क्या होता है? वी होता है, या फिर इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है M equals to kappa into thousand upon C, ठीक है। क्या होता है भाई? मोलर कंडक्टिविटी इक्वल्स टू क्या होता है? Kappa into thousand upon C, ठीक है। यहाँ पे सी क्या है? सी तुम्हारी मोलर कंडक्टिविटी है, जो वी है तुम्हारा क्या है? वॉल्यूम है, और जो कैप एम है, ठीक है, वो तुम्हारा क्या है? लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी, ठीक है। जो कैप एम है तुम्हारा, ठीक, वो क्या है तुम्हारा? लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी, ठीक। बहुत से बच्चों का ये कंफ्यूजन होगा कि सर डायरेक्ट फार्मूला बता दे रहे हैं, इसका एप्लीकेशन नहीं बता रहे हैं। तो बेटा एप्लीकेशन इसलिए नहीं बता रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जैसे आपको पता है एक दिसंबर से लेके पंद्रह जनवरी के बीच में डेली बेसिस पे लाइव वीडियो होने वाला है, ठीक है। डेली बेस पे यहाँ पे वीडियो अपलोड होगा जो आपके बोर्ड के अकॉर्डिंग होगा, और अगर आप उस वीडियो को पढ़ते हो, उससे कंटेंट पढ़ते हो, तो आपका बोर्ड में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन वहीं से आने वाला है। पहली चीज याद लीजिए, ठीक है, क्योंकि इतने साल से यार काम करते करते इतना एक्सपीरियंस हो चुका है कि बोर्ड में कहाँ से क्वेश्चन आते हैं सब पता है। तो वीडियो के बाद जब भी चैप्टर आपका कंप्लीट होगा, जो class12 है, अब तुम्हारे पास प्रैक्टिकल करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो परेशान बिल्कुल मत होइए। केमिस्ट्री को मैं जीरो से लेके हीरो तक आपको बनाने वाला हूँ, बस आप चैनल पे डेली बेसिस पे रहिएगा, ठीक है। तो परेशान होने की बिल्कुल भी नहीं, जितना तुमने पढ़ लिया है ठीक है, अब नहीं पढ़ा है तो यहाँ पे चैनल पे पढ़ो, बस इतना ही कहना। हमारा नेक्स्ट क्या है, कोहराउश लॉ है। कोहराउश लॉ क्या होता है, molar conductivity and infinite dilution पे इसका जो फॉर्मूला बनता है, बस इसके जो कैटायन होते हैं और एनायन का क्या होता है, सम होता है। कैसे, देखो कैप एम, ठीक है, पॉजिटिव, क्या है पॉजिटिव, प्लस क्या है निगेटिव। देखो देखो यहाँ पे मोलर कंडक्टिविटी इसका, देखो यहाँ पे ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा जो है ये पॉजिटिव क्या है तुम्हारा कैटायन है मोलर कंडक्टिविटी का, और तुम्हारा जो कैप माइनस है वो तुम्हारा क्या है एनायन है। क्लियर। इसके बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। और देखो जो तुम्हारा वी है ना, ये तुम्हारा क्या है कोफिशिएंट है, ठीक है, जो वैल्यू होगी उसी को हम लोग यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। चलें आगे, ठीक। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है स्पैरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट के लिए, ठीक है। क्या है, सॉल्युबिलिटी ऑफ स्पैरिंगली सॉल्ट के लिए, ठीक है। Solubility equals to equals to kappa into thousand upon molar conductivity, upon क्या होगा मोलर कंडक्टिविटी, ठीक है। चलें आगे, देखो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ईएमएफ, ठीक है। ईएमएफ ऑफ सेल क्या होगा, E cathode minus E anode, क्या बनेगा भाई, ई एनोड। क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ध्यान रखिएगा। इस फॉर्मूले को हम लोग बहुत ज्यादा यूज करने वाले हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट फार्मूला देखते हैं, गिब्स फ्री एनर्जी, ठीक है। गिब्स फ्री एनर्जी फ्री एनर्जी, ये यार टॉपिक इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। गिब्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला होता है minus del R G naught, minus del R G naught equals to N F E cell, ठीक, क्या होता है ई सेल, ठीक है। और देखो ई सेल, ठीक, इसको लिखा जा सकता है minus two point three zero three R T log K C, ठीक है। यही तुम्हारा क्या है, फॉर्मूला है आर जी नॉट का गिब्स एनर्जी के लिए, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे लगाने वाले हैं, ठीक, तो बिल्कुल परेशान होने की नीड नहीं है यार, ठीक। अब देखो कंसंट्रेशन सेल के लिए, देखो कंसंट्रेशन सेल के लिए, ठीक है। कंसंट्रेशन सेल का मतलब होता है कि ऐसा सोल्यूशन बनाएँगे जिसका कंसंट्रेशन क्या होगा, डिफरेंट होगा, अब वो किसकी तरह बिहेव करेगा, सेल के जैसे। तो ई सेल इक्वल्स टू होता है, ई सेल इक्वल्स टू क्या होता है भाई, देखो होता है पॉइंट जीरो फाइव नाइन, क्या होता है भाई, जीरो पॉइंट जीरो फाइव नाइन, ठीक है, अपॉन एन, ठीक, log C two by C one के केस पे। और यहाँ पर क्या होगा, सी टू का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा किससे, सी वन से, ठीक है, क्लियर है। चले आगे, तो देखो ई सेल का फॉर्मूला क्या बनता है, ई सेल का फॉर्मूला बनता है zero point zero five nine upon N, N is number, log C two by C one, ठीक है। चलो अब हमारा नेक्स्ट फार्मूला है फैराडे लॉ, ठीक है। अब तुम्हारा जो फर्स्ट लॉ होता है, ठीक है, ये तुम्हारा क्या होगा, फर्स्ट लॉ, ठीक है। देखो फर्स्ट लॉ क्या होता है, W equal to Z I T, क्या होता है, W equal to Z I T. तो Q equals to क्या हो जाएगा भाई, Q equals क्या हो जाएगा, I T. और Z तुम्हारा क्या है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, ठीक है, Z क्या है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, ठीक है। चलें आगे, चलो अब हमारा सेकेंड फैराडे लॉ क्या कहता है, देखो सेकेंड फैराडे लॉ ये कहता है W one upon W two, ठीक है, इक्वल्स टू, ठीक है, इक्विवेलेंट, ठीक है, अपॉन ई टू, ठीक, लिखते चलिए। चलो नेक्स्ट फॉर्मूला देखते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है नर्न्स्ट इक्वेशन, ठीक है। देखो क्या है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यार, यहाँ से जरूर क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, ध्यान रखना। क्या होता है, E cell equals to E naught cell minus zero point zero five nine upon N log Q, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, आप इसको जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक। ये फार्मूला आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, ये फार्मूला आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के जितने भी यार फार्मूले इंपॉर्टेंट थे वो तुमको करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग मिलते हैं केमिकल काइनेटिक्स। तो इससे पहले हम लोगों ने क्या कर लिया है, इससे पहले हम लोगों ने सोल्यूशन के जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूले थे उसको कर लिया है, ठीक। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के जितने फार्मूले थे सब कर लिए हैं, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने क्या किया है, सोल्यूशन के फार्मूले को किया है, और इसके बाद क्या होने वाला है, केमिकल काइनेटिक्स। तो जैसे ही हमारा formulasheet कंप्लीट होता है तो सबसे पहले हम लोग क्या आएँगे, अपनी फिजिकल करेंगे, देन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इनऑर्गेनिक करेंगे, और लास्ट में क्या करेंगे, ऑर्गेनिक करेंगे। आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो एक दिसंबर से लेके पंद्रह जनवरी के बीच में हम लोग यहाँ पे बहुत सारे डेली बेसिस पे वीडियो अपलोड करने वाले हैं, जहाँ पर आपको पीडीएफ नोट्स मिलेगी, ठीक है। जो भी मैं यहाँ पे लिखूंगा, जो भी यहाँ क्वेश्चन कराऊंगा, ये हमारे टेलीग्राम चैनल पे तुरंत चला जाएगा। तो बिल्कुल मत परेशान होइए, आपको नोट्स नहीं बनानी है, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको डेली बेसिस पे यहाँ पर आना है चैनल पे, और चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड होगा वो क्या होगा, रिकॉर्डेड फॉर्म में होगा। रिकॉर्डेड फॉर्म का मतलब ये होगा कि देखो लाइव क्लासेस में क्या होता है, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते रहते, ये करते रहते, वो करते रहते, तो वहाँ पे बच्चों का टाइम बहुत वेस्ट होता है। तो मैं भी चाहूँगा कि अगर एक घंटे का वीडियो बन रहा है तो हंड्रेड परसेंट उस पर कंटेंट डिलीवर हो। फालतू की बकवास इसीलिए नहीं करनी क्योंकि लाइव क्लासेस में फालतू की बकवास मोस्ट ऑफ देम होती है। तो रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, लेकिन वो क्या होगा, 2023-2024 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को लाइक करते हैं आज क्या केमिकल काइनेटिक्स की formulasheet. देखो एक ब्यूटीफुल लाइन लिखी है यहाँ पे, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। अगर आपने ये समझ लिया है कि आपको केमिस्ट्री बिल्कुल भी नहीं आती है और आपका दिसंबर आ गया है तो आपके मार्क्स बहुत कम आने वाले हैं, तो कुछ नहीं करना है यार, तुम इस चैनल पे बने रहो और डेली बेसिस पे यहाँ पे वीडियो पढ़ने वाले हैं और बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपका केमिस्ट्री में सत्तर बाई सत्तर मैं दिलाऊंगा, ठीक, ये प्रॉमिस तुमसे करता हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, ठीक है। तो देखो सबसे पहला टॉपिक बनता है रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक, क्लियर है। इक्वल्स टू होता है, ठीक है, इक्वल्स टू होता है, ठीक, हाँ, decrease in concentration concentration of R, ठीक है, अपॉन, ठीक, टाइम टेकन, ठीक है, टाइम टेकन, कितना टाइम यहाँ पे लग रहा है, ठीक है, क्लियर है। अब देखो इसी का एक फॉर्मूला और होता है, आई एक डिक्रीज है ना तो एक इंक्रीज हो जाएगा, इंक्रीज इन कंसंट्रेशन, ठीक है, ऑफ आर, ठीक, upon time taken, upon time taken, clear है। ये दो फॉर्मूले तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने। ये किसके फॉर्मूले हैं, रेट ऑफ रिएक्शन के। एक क्या है, decrease in concentration of R, और कितना टाइम उसने लिया, टाइम टेकन, ठीक है। एक दूसरा इसीलिए फॉर्मूला जो है वो क्या है, एक डिक्रीज का तो, तो एक क्या होगा, increase in concentration of R upon time taken, ठीक है। अब देखो इसी से रिलेटेड एक फॉर्मूला और होता है, ठीक है, इस चीज को पहले समझ लेते हैं। देखो रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन का एक फॉर्मूला और है, देखो minus del R del T, ठीक है, इक्वल्स टू क्या होता है, del P upon del T, ठीक है भाई। ये किसका फॉर्मूला है, रेट ऑफ रिएक्शन का, ठीक है। कहां से आया है बेटा, ये यहीं से बना हुआ है, ठीक है। अब देखो एक में माइनस क्यों लगा है, क्योंकि देखो एक चीज डिक्रीज होगी तभी तो एक चीज इंक्रीज करेगी। सर क्या कह रहे हैं पहले समझो। देखो आपको पता है कि रिएक्टेंट से क्या होता है, प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है। हाँ सर सही कह रहे हैं आप। तो देखो भाई क्या होता है, जो रिएक्स-, अ, रिएक्टेंट होता है वो टाइम के साथ क्या होता है, डिक्रीज होता रहता है, क्लियर। अगर वो डिक्रीज हो रहा है तो इसीलिए उसका वहां पे सिंबल जो यूज कर रहे हैं वो क्या यूज कर रहे हैं, माइनस। अब प्रोडक्ट क्या होता है, अगर, अगर तुम्हारा रिएक्टेंट डिक्रीज कर रहा है तो डेफिनेटली प्रोडक्ट क्या होगा तुम्हारा, इंक्रीज होगा। अगर ये तुम्हारा निगेटिव तो डेफिनेटली अगला वाला क्या होगा बच्चा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। चलें आगे, चलो अगर हमारे पास रिएक्शन है A plus B gives product, क्या है सर, देखो अगर मेरे पास एक रिएक्शन गिवन है, ठीक है, A plus B gives product, ठीक है, तो क्या होगा, देखो भाई K equals to A की पावर x इंटू बी की पावर वाई। हाँ या ना? क्लियर है? अब देखो, अगर आपको ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालना है, ठीक है, अगर आपको किसी रिएक्शन का ऑर्डर निकालना है, ठीक है, तो क्या करेंगे, जो ये पावर होती है इसी को हम क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है। ऑर्डर ऑफ रिएक्शन अगर हमको फाइंड करनी है तो हम यही क्या करेंगे, x प्लस वाई को हम क्या कर देंगे बच्चा, ऐड कर देंगे, तो तुम्हारा क्या आ जाएगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आ जाएगा, ठीक है। देखो x और y तुम्हारा है क्या, ठीक है, समझते हैं x और y तुम्हारा है क्या। देखो तो x तुम्हारा क्या है मालूम है, order of reaction, reaction with respect to to A, ठीक है, with respect to A, clear है। अब देखो इसी तरीके से तुम्हारा y क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू बी, ठीक है भाई। आई होप आपको ये फॉर्मूला समझ में आया होगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है भाई, ये चीज याद रखिएगा आप, ठीक है, बहुत बार देखने को मिलेगा ये दोनों फॉर्मूला तुम्हारा, ठीक। चलें आगे, चलो अब हम लोग जीरो ऑर्डर के लिए, अ, फार्मूला लिखने चल रहे हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा जीरो ऑर्डर, ठीक है। तो क्या बनेगा भाई, naught R zero naught minus R upon T, ठीक है, टी क्या होगा तुम्हारा यहाँ पे टाइम होगा, क्लियर है। अब देखो यहीं पे अगर बात किया जाए फर्स्ट ऑर्डर के लिए, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, ठीक है, तो हमारा formula K equals to two point three zero three upon upon T log R zero upon R, ठीक है। और ये दोनों फॉर्मूले तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है भाई, याद रखना, ठीक।
ठीक है, ये दोनों ही फार्मूला तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलें आगे, चलो देखते हैं नेक्स्ट फार्मूला। नेक्स्ट फार्मूला है half life of zero order reaction, ठीक, जीरो ऑर्डर रिएक्शन। इसको लिख सकते हैं T two equals to R naught upon, ठीक है, जो यहाँ के होगा वो क्या हो जाएगा, टू के से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, टी हाफ हो रहा है, ठीक है। और इसी के लिए half life of life of first order reaction, ठीक है, क्या होगा फॉर्मूला के लिए फॉर्मूला होगा, ठीक है, equal to zero sorry six nine point six nine three upon K. Clear है? ये दोनों ही फॉर्मूले तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक भाई, याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होने वाले दोनों ही फॉर्मूले, ठीक। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे, याद रखना, ठीक है। आर्हेनियस इक्वेशन क्या है? आर्हेनियस इक्वेशन, ठीक है। आर इक्वेशन है क्या यार, देखो A equals to E E A upon R T, ठीक, क्लियर। तो देखो ई ए तुम्हारा क्या है, ई ए तुम्हारा एक्टिवेशन एनर्जी है, तुम्हारा क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी है, याद रखना। यहां से क्वेश्चन आएगा तो कभी-कभी ये फार्मूला ही डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। तो लिख सकते हैं log K two upon K one, ठीक, equals to E A upon two point three zero three R T को क्या कर देंगे, one by T one minus one by T two, ठीक है। ये फार्मूला तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उससे भी इंपॉर्टेंट फार्मूला कौन सा है तुम्हारा, ये वाला, ठीक। केमिकल काइनेटिक्स में है तो बहुत सारे फार्मूले तुम्हारे, लेकिन बोर्ड के लिए यही फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.